नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे। इस हाथ का अध्ययन करेंगे बारीकी पूर्वक। क्या कुछ चीजें हैं इस हाथ पर, किस प्रकार की चीजें मौजूद हैं, उन सारे महत्वपूर्ण विषय पर बात करेंगे, समझाएँगे एवं बताएँगे। आगे जीवन इनका कैसा रहेगा, सफलता को लेकर क्या इंडिकेशंस वगैरह बने हुए हैं, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर भी हम बात करके आपको दिखाएँगे एवं समझाएँगे। अगर मैं सकारात्मकता की बात कर लूं, अगर मैं सकारात्मकता की बात कर लूं, पॉजिटिविटी की बात कर लूं, तो पॉजिटिविटी, धनलाभ, ग्रोथ, इन चीज़ों के काफ़ी ज़्यादा अच्छे योग बने हैं। व्यक्ति अपने जीवन में एक्सट्रीम प्रगति करते हैं, व्यक्ति अपने जीवन में एक्सट्रीम ग्रोथ को प्राप्त करते हैं, व्यक्ति अपने जीवन में एक्सट्रीम सफलताओं को प्राप्त करके जीवन में बड़े मुकाम पर जाते हैं, नो डाउट। हाँ, थोड़ा सा अप एंड डाउन चलेगा, लेकिन जो सकारात्मकताएँ हैं वो ज़्यादा तेज़ गति से दिख रहे हैं मुझे, जो सकारात्मकताएँ हैं वो ज़्यादा अच्छे नज़र आ रहे हैं मुझे। इस केस में व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ होना तय है, इस केस में व्यक्ति के जीवन में प्रगति होना तय है, इस केस में व्यक्ति के जीवन में धनलाभ होना तय है। अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ पर इस प्रकार के चमत्कारी चिन्ह मौजूद हैं तो आप बिल्कुल इस हाथ को देखिए, समझने का कोशिश करिए कि अगर आपके हाथ पर इस प्रकार के चिन्ह हुए तो आपके जीवन में सफलता को प्राप्त करने से कोई दुनिया का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता, प्रगति को प्राप्त करने से दुनिया का कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकता। तो एक एक करके सकारात्मकताओं को समझिए। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो ये कंप्लीट भाग्य रेखा, भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक जा रही है, मतलब भाग्य रेखा में बिल्कुल किसी भी प्रकार से कोई कमी नहीं है। यहाँ पर आप देखोगे एक और भाग्य रेखा के ब्रांचेस, मतलब भाग्य रेखा जितने ज़्यादा ब्रांचेस के साथ हो, जीवन पर ग्रोथ उतना ज़्यादा होता है, जीवन पर प्रगति उतना ज़्यादा होता है, जीवन पर धनलाभ उतना ज़्यादा आप प्राप्त करते हैं। तो भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है और दो तीन ब्रांचेस के साथ है, मतलब व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ के योग बने हुए हैं, व्यक्ति के जीवन में प्रगति के योग बने हुए हैं, धनलाभ के योग बने हुए हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा तो सूर्य रेखा भी उसी ताकतवर स्थिति में हथेली पर मौजूद है, सूर्य रेखा भी उसी ताकतवर स्थिति में है, मतलब ये भी आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन को बताते हैं, ये भी आपके जीवन में ग्रोथ को बताते हैं, नो डाउट। सूर्य रेखा पर एक और चमत्कारी चिन्ह अगर आप नजर डालेंगे तो यहाँ पर आपको फिश साइन दिखेगा। आकस्मिक धनलाभ को प्राप्त कराने हेतु, जीवन पर धनलाभ कराने हेतु, जीवन पर प्रगति कराने हेतु ये एक इंपॉर्टेंट साइन माना जाता है, जो व्यक्ति को ग्रोथ कराता है, जो व्यक्ति को धनलाभ कराता है, जो व्यक्ति के जीवन में प्रगति देता है, नो डाउट। और सूर्य रेखा उसके साथ ही अच्छी इन्हेंस होते हुए नजर आ रही है, आगे को बढ़ रही है, क्या बात है। एक से अधिक सूर्य रेखा मजेदार स्थिति में वीनुमा आकृति के साथ है, मतलब व्यक्ति के जीवन में ग्रोथ तय है, व्यक्ति के जीवन में प्रगति तय है। इसके उपरांत आप देखेंगे तो बुद्ध रेखा बहुत शानदार धन त्रिभुज के साथ है, मतलब आपके जीवन में धन आएगा आपके जीवन में, एक्सट्रीम धन आएगा, आपके जीवन में प्रगति बहुत ज़्यादा होगी, आपके जीवन में ग्रोथ बहुत ज़्यादा होगा, आप एक्सट्रीम केस में जीवन में आगे बढ़ेंगे, आप एक्सट्रीम केस में सफलता को प्राप्त करेंगे, आप एक्सट्रीम केस में ग्रोथ को प्राप्त करेंगे, नो डाउट। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ी के साथ दिमाग कार्य करता है, दिमाग की तेज़ी बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है मुझे, प्रगति बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है मुझे। ऐसे व्यक्ति जंगल से भी पैसा कमा लेता है। अगर बुध पर इस प्रकार की खड़ी रेखा मौजूद हो तो व्यक्ति जंगल से भी पैसा कमा लेते हैं, जीवन में ग्रोथ कर लेते हैं, जीवन में सफलताओं को प्राप्त कर लेते हैं, नो डाउट। अब आपको एक चीज़ और दिखाऊं मैं, तो जीवन रेखा पर भी आपको ये सब लाइन दिख रही होगी, ये प्रगति की रेखा है। मतलब आपके जीवन में ग्रोथ होता रहेगा, आपके जीवन में प्रगति होता रहेगा, धन लाभ होता रहेगा। लेकिन कुछ नकारात्मकताएं भी हैं जो आपको बिल्कुल तनाव दे सकते हैं, जो आपको बिल्कुल परेशान कर सकते हैं, जो आपको बिल्कुल हताश और निराश कर सकते हैं। तो अगर आप नकारात्मकताओं पर विचार करेंगे तो नकारात्मकताएं थोड़ा आप देखने का कोशिश करें। जीवन रेखा पर यह भी एक रेखा है, इसको हम कहते हैं राहु रेखा, इसको हम कहते हैं परेशान करने वाली रेखा, इसको हम कहते हैं तनाव देने वाली रेखा। इस केस में व्यक्ति के जीवन में तनाव, परेशानी व दिक्कतें इनको ज़रूर महसूस करने को होती है। मतलब व्यक्ति जितना तेज़ गति से आगे बढ़ते हैं उतनी ही तेज़ गति से नीचे भी आ जाते हैं। ये एक प्रकार की नेगेटिविटी राहु रेखा के संदर्भ में आपको देखने को मिलती है। जितने तेज़ गति से आप ऊपर जाएंगे उतनी ही तेज़ गति से आप नीचे आएंगे। तो इस केस में क्या करना है, इस केस में आपको इसके लिए उपाय करने हैं ताकि आप जीवन पर ग्रोथ को प्राप्त कर पाए, ताकि आप जीवन में प्रगति को प्राप्त कर पाए, ताकि आप जीवन में धन लाभ को प्राप्त कर पाए और आप अपने जीवन में जो नेगेटिविटी है उसको ओवरकम करते हुए आगे बढ़ पाए और जीवन में नए नए परिवर्तन को ले पाए और जीवन में आगे बढ़ पाए। चलिए अब आगे मैं आपको दिखाऊं तो आगे और भी चीज़ें हैं, थोड़ा समझने की कोशिश करिएगा। ये हो गई माइंड लेखा आपकी, ये लाइफ लाइन हाईली इंडिपेंडेंट है। वैसे इंडिपेंडेंसी अठारह उन्नीस वर्ष की आयु के बाद से ही आ गई है, उसके बाद तो कंटिन्यू प्रगति की रेखा थी, लेकिन ये राहु रेखा भी था तकरीबन चालीस पैंतालीस साल तक। लेकिन प्रगति की रेखा भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी, मतलब ग्रोथ की रेखा भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी, धन लाभ की रेखा भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी और ज़बरदस्त है ये लाइफ लाइन। क्या बात है, लाइफ लाइन में कोई प्रॉब्लम्स ही नहीं है, आगे भी लाइफ लाइन चल रही है, आयु बड़ी लंबी है आपकी। केतु पर्वत पर भी फिश साइन है, आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है और तक भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है, बहुत शानदार।
बहुत गजब, अद्वितीय, आला दर्जे का ट्राइडेंट के साथ, मतलब व्यक्ति के जीवन में ये आपको आकस्मिक ग्रोथ देता है, ये आपको आकस्मिक धन लाभ कराता है, ये आपके जीवन में तरक्की, सफलता व प्रगति को देता है, नो डाउट। इस केस में आपके जीवन में तरक्की, प्रगति, सफल, सफलता, ग्रोथ, ये सब आपको ज़रूर देखने को मिलता है। इन सब प्रकार की स्थिति आपको ज़रूर समझ में आती है। चलिए आगे देखते हैं तो यहाँ पर आपको देखेगा एक ज़बरदस्त आपका धन त्रिभुज, क्या बात है। आगे भी ज़बरदस्त सूर्य रेखा और कुछ फिश साइन के साथ ग्रोथ तो कराएगा ही कराएगा। मंगल रेखा बहुत शानदार, लग्जरियस लाइफ के योग बने हैं, मनी मैनेजमेंट की लाइन अच्छी है, पैसा जीवन में आता है। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। शुक्र मंगल बढ़िया है, यहाँ भी आप देखोगे तो थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है। शुक्र मंगल बढ़िया है, जीवन अच्छा बीतता है। थंब अच्छा स्ट्रांग व्यक्तित्व है, समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर घड़ी रेखा इंडिकेट कर रही दिल के अरे अच्छे व्यक्ति है, नो डाउट। रिटेन करे अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फ़र्स्ट बैलेंस तक है। कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत ज़्यादा प्रबल है। बृहस्पति वैसे बढ़िया है, तो वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करते हैं आप, वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करते हुए आगे बढ़ते हैं आप, वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करके ग्रोथ को प्राप्त करते हैं आप, नो डाउट। ये चीज़ आपने देख लिया, ये चीज़ समझ लिया आपने। अब आगे भी मैं चीज़ों को देखता हूँ, आगे भी मैं बताने का कोशिश करता हूँ, दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो आप आगे देखेंगे तो भाग्य रेखा में तो कोई कमी ही नहीं है। भाग्य रेखा तो बहुत ज़बरदस्त त्रिशूल आकृति के साथ, लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा। सूर्य रेखा पर भी दो तीन ब्रांचेस है, सूर्य रेखा भी पूरे पुण्य रेखा के साथ है। बुध पे करी रेखा दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुध वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक पराक्रमी और समर्पित है। यहाँ से भी पूरे पुण्य रेखा दिखेगी। गजब की ये बुद्ध रेखा यहाँ से भी नजर आ रही है मुझे। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। कुछ यात्राओं का योग थे, जीवन में यात्राएं रहती है। चंद्रमा अच्छा है, जीवन में जब भी धन चाहिए कहीं ना कहीं से आ जाता है। धन को लेके भी विशेषतम दिक्कत नहीं है। मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख भी छत्तीस वर्ष की आयु के बाद से बने हुए थे। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से इस तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं हमारा WhatsApp डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।